internet का जो असल अर्थ होता है, समझ लीजिए I N T E R N E T, internet. देखिए ये दो भागों में बटा है, इंटर और नेट। इंटर मतलब तो आप जानते हैं Pravesh करना, यानी इंटर मीन्स प्रवेशिका और नेट मीन्स होता है जाल। यदि आप internet मतलब चलाते हैं तो समझ लीजिए उसका अर्थ ही होता है प्रवेशिका जाल। यानी अभी के समय में जिसके पास भी फोन है, mobile है, लैपटॉप है, यानी जो भी मतलब गैजेट है, यदि वह internet उस पर चलाता है, यदि वह फ़ोन उठाया और internet चल मतलब अपना सबसे पहले लोग यदि फ़ोन लेते हैं तो डाटा ही ऑन करते हैं और सबसे पहले व्हाट्सएप, फेसबुक यही चेक करते हैं। तो समझ लीजिए जैसे ही वो खोलेंगे उसके बाद व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे चले जाएंगे। उन्हें कोई काम भी करना होगा, यदि आपको भी यदि कोई काम करना होगा, यदि आप खोलते होंगे तो समझ लीजिए आप उसमें एक एक घंटे, डेढ़ डेढ़ घंटे उसमें बिता देते होंगे। तो समझ लीजिए कितना खतरनाक है, इसके अर्थ से ही आप समझ लीजिए कि internet कितना खतरनाक है। इसका समझ लीजिए मतलब क्या होता है, इसी से आप समझ जाएंगे कि आखिर internet इतना खतरनाक क्यों है। Internet, internet, inter means होता है प्रवेशिका, जी हाँ, इंटर मीन्स होता है प्रवेशिका और नेट मीन्स जाल। तो समझ लीजिए ना कितना खतरनाक है इसका हिंदी अर्थ ही। तो समझ लीजिए यह इसका काम भी तो खतरनाक होगा। हम मानते हैं कि यह लोगों के जीवन को आसान कर दिया है, लेकिन उतना ही सभी लोगों के जीवन को मतलब टाइम को समझ लीजिए यह अपने ओर खींच लिया है। समझ लीजिए जो लोग कुछ समय अपने अच्छे कामों में लगाते थे, कुछ लोग इसमें मतलब कुछ खराब कामों में यहाँ पे लगा रहे हैं। यदि यहाँ पे भी यदि कुछ पॉजिटिव वे में कोई काम करे internet पे तो वह ग्रो कर सकता है, अच्छा कर सकता है अपने लाइफ में। लेकिन ऐसा लोग नहीं करते हैं, जैसा वो देखते हैं वैसा यह दिखाता है। यदि आप जैसे इस पे देखेंगे वैसा ही दिखाएगा, ये आपके मेंटलिटी को पकड़ लेता है। Internet एक ऐसा मतलब प्लेटफॉर्म बन गया है कि आप किसी भी प्लेटफॉर्म को यूज कीजिए, फेसबुक, व्हाट्सअप, मतलब जो भी इंस्टाग्राम, यदि वहाँ पे आप जैसा वीडियो देखेंगे वैसा ही आपको दिखाएगा, यानी आपके मेंटलिटी को वह पकड़ लेता है। जब पकड़ लेगा तो वैसा ही दिखाएगा और आपको जिसमें इंटरेस्ट आएगा और आप देखते जाएंगे। एक video देखेंगे, एक के बाद दूसरा वो वैसा ही सामने आएगा, वो देखेंगे, वो देखेंगे। मान लीजिए आपको देखना था, चलाना था आधा घंटा और कोई काम करने जाना था तीस मिनट के बाद, यानी आधा घंटे के बाद, तो आप आधा घंटा क्या डेढ़ घंटा लगा देंगे। यानी समझ लीजिए उसमें जैसे ही आप internet में Pravesh करेंगे उसके जाल में फंस जाएंगे। यानी internet का मतलब ही होता है प्रवेशिका जाल। इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि internet चलाते वक्त जो आपको काम है वही काम कीजिए, फालतू के किसी भी एप्लीकेशन पे, फालतू के किसी भी वेबसाइट पे ना जाएं, क्योंकि जो internet है आपको अपने जाल में फंसाने का काम करता है।
आपको अपने तरफ खींचने का काम करता है। आप यदि सावधानी से कोई भी काम नहीं करेंगे internet पे तो वह आपको अपने तरफ आकर्षित करेगा, आपको अपने तरफ आकर्षित कर लेगा और कुछ ऐसे वेबसाइट पे, कुछ ऐसे जगहों पे लेकर चला जाएगा जहाँ पे आपको इंटरेस्ट आता हो। और समझ लीजिए आपको यदि 30 मिनट वहाँ पे समय देना था और 30 मिनट बाद कहीं और जाना था, तो 30 मिनट क्या आप वहाँ पे 2 घंटा भी दे दीजिएगा जब आपको इंटरेस्ट आएगा। तो समझ लीजिए वैसा ही आपके सामने वह चीज़ परोसेगा जिसमें आपको इंटरेस्ट आए। छोटे बच्चे तो और जब शुरुआत में यदि internet का यूज करने आते हैं और internet उन्हें मिलता है तो वो लोग मतलब इतना आतुर रहते हैं चलाने के लिए कि उन्हें जो आते जाता है वो देखते जाते हैं, देखते जाते हैं, उसके बारे में जानते जाते हैं। और उनके लिए तो समझ लीजिए internet वाला जो दुनिया है वह नया ही होता है, लेकिन उनको समझ में नहीं आता है कि यह हमें फंसाता जा रहा है, हमें यह अपने सामने ऐसे ऐसे चीज़ परोस कर और हमें फंसाते जा रहा है। तो इसीलिए बच्चों को इससे सावधान रखिए। अभी यदि बच्चे, जो बच्चे मतलब छोटे हैं उसे उससे internet से दूर ही रखिए। हाँ, जो भी उन्हें ज़रूरत वाली चीज़ें उन्हें बताइए, दिखाइए, लेकिन उन्हें इतना मतलब लगाव मत दीजिए ताकि वह इधर से उधर भटक जाए। तो इसीलिए आप सभी को सावधान रहना है और internet के बारे में इतना बेहतर जानकारी हम आशा करते हैं कि कोई आपको नहीं दिया होगा कि internet आखिर क्या है, internet मतलब हिंदी इसका अर्थ क्या होता है, अभी तक कोई नहीं बताया होगा। तो देखिए ये तो आप समझ गए कि internet मिस होता है pradeshika Jaal, आप जब Pravesh करेंगे तो इसके जाल में फंस जाएंगे, तो इसीलिए इस पे सावधान रहना है। तो आशा करता हूं कि यह मेरी जानकारी जो अभी हम आपको जानकारी दिए हैं वह अच्छा लगा होगा। तो अभी तक is video को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कीजिए ताकि वो भी जान सके internet का असल मायने में अर्थ क्या होता है। और जब वो भी जान जाएंगे तो उसका वो लोग सही से उपयोग करेंगे और सावधान हो जाएंगे। तो फिर मिलते हैं किसी अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।